हमने अपने पिछले लेक्चर में code commit करना और pull request raise करना सीखा था इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि GitHub से हम latest code को अपने local में कैसे pull करें तो मान लीजिए अभी मैं एक नई file create करता हूँ develop branch में मैंने इसो test file नाम दिया है और इसमें मैं कुछ test लिग देता हूँ अब इस file को मैं commit कर देता हूँ यह file directly develop branch में commit होगी आप देख सकते हैं कि अब हमारी develop branch में test file बन चुकी है लेकिन हम अपने local में refresh करके देखेंगे तो यह file अभी यहाँ पर नहीं आई है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा हम right click करेंगे toy toys git पे जाएंगे और pull करेंगे pull क्या करता है pull git hub से latest changes को हमारी local repository में लेकर आता है तो हम ok पर click करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने test file को insert कर दिया है one insertion आप यहाँ पर इस file को open करकर भी देख सकते हैं जो changes हमने वहाँ लिखे थे वही changes इस file में आ गए है हम आपको अगले lecture में code को reward कैसे करते हैं यह बताएंगे धन्यवाद